ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तू एश्टू समाधान यूट्योब चैनल में आपका हार दिख स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 27 अप्रेल बुद्वार के रासी फल के बारे में की हा दिन में इस रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फायता होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पा पूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहीगा मेस रासी वालों के लिए बुद्वार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज बॉजेटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी आर्थिक इस्तिती काफी अनुकूल रहने वाली है आर्थिक लाब के लिए आज आपको अच्छे मोके प्राप्त हो सकते हैं वैवसाय से संबंदित या फिर बाहर के कंपनियों से संबंदित कारों में आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की भी संभावना पाई जाती हैं दोस्तो आज बहर से कामगाज को लेकर भी आपके लिए कुछ यात्राइं हो सकती हैं जो आपके लिए अवश्य ही लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ शिक्षा के छेत्र में भी आपको आज अनुकूल पैणाम प्राप्त होंगे और उच्छ शिक्षा के लिए प्रयासरत लोगों को भी अच्छा लाब आज प्राप्त होगा आपके ग्यान में व्रद्धी होगी और वरिष्ट तथा गणमानने लोगों द दोस्तो पूरे परिवार में आज सभी लोग काफी जोस में दिखेंगे घर परिवार में आज हर सो उल्लास का माहुल रहेगा इस दौरान आप किसी प्रापर्टी के बारे में भी गहराई से विचार करेंगे और संभवतें आज आप कोई प्रापर्टी भी खरीज सकते हैं दोस्तो धन्यधान अचल संपत्ती प्राप्ती के लिहाज से आज के दिन का समय आपके लिए बहुती अच्छा समय रहने वाला है जै दोस्तो आज के दिन का समय आपके लिए मौज मस्ती और आनंद से भरा हुआ रहेगा तो कि आप जिंदिगी पूरी तरह से जिएंगे जया दोस्तो आपका मनोबल और पूरी तरह से आपका अपने काम के प्रती पूर्ण रूप से समानपन भाव आपके लिए आज नई उपलब्दियां प्रदान करेगा जया दोस्तो आपकी थोड़ी सी भी मेनत का आज आपको भरपूर फल प्राप्त होगा जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा जया दोस्तो इसलिए आज आप समय का सद्यों प्योग करें कोकि आज आपको अच्छा लाब प्राप्त हो सकता है जिससे आपको काफी खुसी का अनुभव होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो परिवार का माहूल आज खराब होने की संभवना पाई जाती है इसलिए परिवारिक इस्तितियों को अनुकूल बनाने के लिए एक दूसरे का परस्पर संबंद होना बहुत जरूरी होता है आप सासी तता पराकरमे व्यक्ति होने के साथ साथ एक जिम्मेदार व्यक्ति भी हैं इसलिए आप अपने घर परिवार के प्रती अच्छी भावनाई रखते हुए एक दूसरे को जोड़ने का प्रियास करें जा दोस्तो साती साथ आपको अपने कार इस्थल को लेकर भी आज कुछ ए संतुष्टी का भाव रह सकता है क्योंकि आप जितनी महनत करेंगे आपको लगेगा कि आपको उतना परिणाम नहीं मिल रहा इसी कारण आप कुछ हद तक स्वैम को बना हुआ महसूस कर सकते हैं दोस्तो साती सात गलत लोगों के संपर्क में तथा गलत संगती से दूर रहने का आज आप प्रियास करें अन्यता किसी तरह की आर्थिक समस्याओं का आज आपको सामना करना पड़ सकता है मानसिक असांती के साथ साथ कार्वयवसाय में भी आज वेवधान उत्पन हो सकता है मन में घवराहट थता परिस्सानियों से कार्वय योजनाओं में बादाईं उत्पन हो सकती है अथे सावदानी रखना आपके लिए अनिवार रेहे दोस्तो साती सात आपका शक्की स्वयभाब आपके लिए आज कुछ परिसानिया उत्पन कर सकता है बच्चों पर जादा अनुशाशन रखना उनके लिए परिसानिया खड़ी कर सकता है इसलिए अपने स्वयभाब में आज आप थोड़ा लचीला पनलाएं पिता का सम्मान कर कुछ मतवेद उत्पन हो सकते हैं थोड़ा साफधान रहें दोस्तो साथ साथ आज आज आप जल्दबाजी में कोई भी निवेस ना करें अगर आप सभी मुमकिन कोणों को परखेंगे नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है दोस्तो आज अचानक यत्राओं के करण आप आपा धापी और तनाव का शिकार हो सकते हैं उधार मांगने वाले लोगों को नजर अंदाज करें मत बेहदो की एक लंबी स्रंखला के पनपने के करण आपको समंजस बैठाने में मुश्किल आज आसकती है थोड़ा साफधान र दोस्तो अगर आपके दमपत्य जीवन की बात करें तो आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है या दोस्तो प्रेम के मामलों के लिए आज का समय बहुती अतियुत्तम रहेगा या दोस्तो विवादों से आप दूर रहें किसी के कहन पर कोई कार्य आप ना करें आपको अपने आप पर भरोसा रखना होगा अथे अपने आप पर भरोसा रखते हुए अपने प्रेमी प्रेमी का पर आप भरोसा रखें तथा एक दूसरे से प्यार में संगलन रहें क्योंकि आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है, इस दिन का आपको अवश्चे ही लाब उठाना चाहिए, दोस्तो बात कर लेते हैं, आज आपका वेवस्चा केरियर कैसा रहने वाला है, दोस्तो अपनी योजनाओं को आप किसी के सामने जादा जाहिर ना करें, आपकी गुप्त योजनाओं आपके काम म जादा फायदे देंगी जा दोस्तो इस समय कहीं से आज आपको अचानक लाब मिलने की भी उमीद है दोस्तो बस आपको अपने निर्ने को ही मननेता दें पबलिक डीलिंग के कारों में आज आपको अवश्य ही फायदा होगा जा दोस्तो वेवसाइक छित्र में धनलाव की आपके लिए सभी आसानी से सफल होंगे कारोबार विश्टार की आज आप योजने बना सकते हैं जो आपके लिए आगे चलकर काफी लाबदाइक साबित होंगी दोस्तो साथिसाथ आपको पैसे के लेने देन में भी थोड़ी साफधानी रखनी होगी प्रॉपर्टी में न दोक्री से संबंदित कोई अच्छी बड़ी खुसकबरी आज इनको अवश्चही प्रात हो सकती है जिस सेन का मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपका स्वास्त समरद बना हुआ रहेगा लेकिन शकारात्मक वे नकारात्मक दोनों ही तरह के पेणाम देखने को मिलने वाले रहेंगे जम दोस्तो शारारिक्षे जादा मांसिक स्वास्थ पर आज आपको अधिक जोर देने की जड़त है आपको अपने क्रोध पर आज नियन तरण रखना होगा साथिसाथ दोस्तों अपने खानपान पर भी आज आप अधिक ध्यान दें क्योंकि आज आपको पेट से सम्बंदित कुछ समस्य उत्पन हो सकती है थोड़ा साफधान रहें दोस्तों साथिसाथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को आप 11 या फिर 21 दुरवा की गांटे चड़ाएं और आप गाय को इस दिन हरी घास भी खिलाएं जया दोस्तों ऐसा करने से भगवान श्री गनेश बहुत जंद प्रसन होंगे आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे और आपको ऐसा करने से सुब फलो की प्राप्ती होगी और आपके समस्त कार रहें बहुत यासानी से बनते चिले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट से बोक्स में जै श्री गनेश अवर्ष्च लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद